क्वेश्चन नंबर पाँच, एक घनाकार डिब्बे का एक किनारा दस सेमी लंबाई का है और तथा एक अन्य घनाभ आकार डिब्बे, घनाभ के आकार का डिब्बा है, की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः बारह पॉइंट पाँच, दस सेमी और आठ सेमी है। तो हमें ज्ञात करना है किस डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है और कितना अधिक है। पार्श्व पृष्ठीय मतलब कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका अधिक है, घनाभ का अधिक है या घनाकार डिब्बे का अधिक है, मतलब ये घन की भुजा दे रखी है इसका अधिक है या फिर घनाभ का अधिक है। एक तो ये ज्ञात करना है किस डिब्बे का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कम है और कितना कम है। इन दोनों में से बताना है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका कम है, घन का कम है या घनाभ का कम है, ये हमें इस सवाल में ज्ञात करना है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच, सबसे पहले लिखेंगे घनाकार डिब्बे की भुजा। घनाकार डिब्बे की भुजा ए बराबर दे रखी है हमें दस सेमी। अब हम क्या निकालेंगे, घनाकार डिब्बे का पार्श्व पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे, जिसको हम बोलेंगे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बोलते हैं। तो लिखेंगे घनाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है चार इंटू भुजा की स्क्वायर या ए की स्क्वायर, ये होता है, ठीक है। तो हमारे पास में ए का मान कितना है, चार इंटू ए का मान हमारे पास में दस है, तो दस की हो जाएगी स्क्वायर, तो यह आ जाएगा चार इंटू दस की स्क्वायर सौ, तो चार को सौ से गुणा किया चार सौ। क्षेत्रफल की इकाई होती है वर्ग सेमी, तो यहाँ पर वर्ग सेमी आ गया, ठीक है, क्योंकि ये सेमी में चल रहा था, अगर यहाँ मीटर में होता तो ये मीटर में आ जाता। अब हमें निकालना है घनाकार डिब्बे का पार्श्वीय पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल घनाभ आकार। तो लिखेंगे घनाभाकार, वो घनाकार था, ये घनाभाकार डिब्बे की लंबाई, लंबाई हमें दे रखी है एल, तो लंबाई दे रखी है बारह पॉइंट पाँच सेमी, इसकी दे रखी है चौड़ाई चौड़ाई को लिखते हैं बी से, चौड़ाई दे रखी है हमें दस सेमी और ऊंचाई, ऊंचाई दे रखी है एच, एच हमें दे रखी है आठ सेमी। अब हम इस घनाभाकार डिब्बे का या तो बोलते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या बोलते हैं पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो लिखेंगे घनाभाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? दो ब्रैकेट लंबाई प्लस चौड़ाई इंटू क्या हो जाएगा? ऊंचाई। तो दो का दो, लंबाई हमारे पास में दे रखी है बारह पॉइंट पाँच प्लस चौड़ाई हमारे पास में दे रखी है दस इंटू ऊंचाई दे रखी है हमारे पास में आठ। तो हो जाएगा दो गुणा बारह और बारह में दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? बारह पॉइंट पाँच में दस जोड़ेंगे तो बाईस पॉइंट पाँच इंटू आठ, ठीक है। हम आठ को दो से गुणा करेंगे तो आ जाएगा सोलह इंटू बाईस पॉइंट पाँच। अब बाईस पॉइंट पाँच को सोलह से गुणा करेंगे तो तीन सौ साठ पॉइंट जीरो वर्ग सेमी। अब हमें क्वेश्चन में ये पूछा था कि किसका जो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल है जो अधिक है, घनाभाकार डिब्बे का या घनाकार? तो, तो घनाकार का तो तीन सौ साठ है और घना घनाभाकार का तो तीन सौ साठ है और घनाकार डिब्बे का कितना है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ है, ठीक है। तो इसका ज़्यादा है घनाकार का, और कितना ज़्यादा है वो अभी हम देखते हैं। तो हम लिखेंगे अतः अतः घनाकार डिब्बे का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना बचेगा? ये है चार सौ माइनस कितना करना है तीन सौ साठ, तो तो हमारे पास में कितना आएगा चालीस, चालीस बचेगा। तो चालीस वर्ग सेमी अधिक है, मतलब कितना अधिक है तो चालीस वर्ग सेमी इसका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो अधिक है घनाकार का, ठीक है। अब इसमें दूसरे क्वेश्चन में दे रखा था कि दोनों में कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है और कितना कम है और किसका कम है। तो अब हम निकालेंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल जिसको बोलते हैं। तो नंबर दो पार्ट यहाँ लिखेंगे।
घनाकार डिब्बे का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? घन का छः इंटू भुजा की स्क्वायर। तो छः का छः भुजा हमारे पास में थी दस, तो हो जाएगी दस की स्क्वायर। तो छः इंटू दस की स्क्वायर कितनी होती है? सौ। तो गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? छः सौ वर्ग सेमी। ये तो आ गया घनाकार का, ठीक है। अब हमें निकालना है घनाभाकार का, ठीक है। तो लिखेंगे घनाभाकार, घनाभाकार डिब्बे का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। सूत्र क्या है? दो ब्रैकेट लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई, ये इसका सूत्र है। तो हमारे पास में जो मान था वो मान रखेंगे। दो का दो, लंबाई हमारे पास में दे रखी थी बारह पॉइंट पाँच इंटू चौड़ाई हमारे पास में दे रखी है दस प्लस दस, ऊंचाई दे रखी है आठ प्लस ऊंचाई हमारे पास में है आठ इंटू लंबाई है बारह पॉइंट पाँच। अब इसको हल करेंगे तो दो ब्रैकेट बारह पॉइंट पाँच को दस से गुणा करेंगे तो आ जाएगा एक सौ पच्चीस प्लस इसको गुणा करें दस से अस्सी प्लस आठ को बारह पॉइंट पाँच से गुणा करेंगे तो हमारे पास में आ जाएगा सौ। तो ये आ जाएगा दो इंटू सभी को हम जोड़ेंगे, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और एक सौ पच्चीस, दो सौ अस्सी पच्चीस प्लस तीन सौ पाँच। अब तीन सौ पाँच को दो से गुणा करेंगे तो हो जाएगा छः सौ दस वर्ग सेमी। अब देखो घनाभाकार डिब्बे का कितना है पृष्ठीय, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल छः सौ दस है और घनाकार का कितना है? घनाकार का है छः सौ, तो इसका तो अधिक है, घनाभाकार का इसका क्या है? अधिक है, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि किसका कम है, तो घनाकार का कम है क्योंकि इसका तो छः सौ है, इसका कितना है? छः सौ दस है। तो हम लिखेंगे अतः घनाकार डिब्बे का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल 610 है ना घनाकार का, माइनस घनाकार का कितना है? 600 है, घटाएंगे तो कितना आएगा? 10 वर्ग सेमी कम है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर छः, एक छोटा पौधा घर संपूर्ण रूप से शीशे की पट्टियों से आधार भी सम्मिलित है, घर के अंदर बनाया गया है। शीशे की पट्टियों को टेप द्वारा चिपका कर रोका गया है। यह पौधा घर तीस सेमी लंबा, पच्चीस सेमी चौड़ा और पच्चीस सेमी ऊंचा है। इसमें प्रयुक्त शीशे की पट्टियों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मतलब एक पौधा घर बनाया गया, घनाभ के आकार का पौधा घर है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है। इसने कहा है शीशे में प्रयुक्त पट्टियों का क्षेत्रफल, मतलब छह पृष्ठ होते हैं, उनका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और सभी बारह किनारों के लिए कितने टेप की आवश्यकता होगी, इसके जो बारह किनारे हैं उनके लिए टेप की कितनी आवश्यकता होगी वो हमें बतानी है। तो क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, पौधे घर की लंबाई दे रखी है, पौधा घर की लंबाई एल दे रखी है, पौधा घर की लंबाई, पौधा घर की लंबाई एल दे रखी है हमें तीस सेमी, ठीक है। उसके बाद में पौधा घर की दे रखी है चौड़ाई, चौड़ाई दे रखी है पच्चीस सेमी और ऊंचाई दे रखी है एच, एच दे रखी है पच्चीस सेमी। इसकी जो लंबाई है वो हमें दे रखी है तीस सेमी, चौड़ाई दे रखी है पच्चीस और इसकी जो ये ऊंचाई है ये भी दे रखी है हमें पच्चीस सेमी दे रखा है। और पूछा है कि इसमें प्रयुक्त शीशे के पट्टियों का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा। जो इसके पृष्ठ हैं एक दो अंदर वाला तीन चार, इस प्रकार इसके जो छह फलक बन रहे हैं इनका जो पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा। मतलब कि पूछा है कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो हम लिखेंगे पौधा घर ब्रैकेट में लिखेंगे घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। सूत्र क्या दे रखा है? दो ब्रैकेट लंबाई इंटू चौड़ाई प्लस चौड़ाई इंटू ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू लंबाई। अब हमें क्या करना है? मान रखना है। दो ब्रैकेट लंबाई हमारे पास में दे रखी है तीस इंटू पच्चीस प्लस चौड़ाई पच्चीस इंटू ऊंचाई भी है पच्चीस प्लस ऊंचाई पच्चीस और लंबाई दे रखी है तीस। तो गुणा करेंगे दो, पच्चीस तीन पचहत्तर, सात सौ पचास, पच्चीस को पच्चीस से किया छः सौ पच्चीस और पच्चीस तीन पचहत्तर, सात सौ पचास। दो इंटू इन सभी को जोड़ेंगे पाँच, दो, एक, दो, इक्कीस सौ पच्चीस। अब इक्कीस सौ पच्चीस को दो से गुणा करेंगे तो हमारे पास में आ जाएगा बयालीस सौ पचास वर्ग सेमी। तो हम लिखेंगे अतः पौधा घर में प्रयुक्त शीशे का क्षेत्रफल कितना होगा? बयालीस सौ वर्ग सेमी। लिखेंगे अतः पौधा घर बनाने में प्रयुक्त शीशे का क्षेत्रफल बराबर बयालीस सौ पचास वर्ग सेमी। अब इसका पार्ट नंबर दो दे रखा है। पार्ट नंबर दो में पूछा है कि सभी बारह किनारों पर कितनी टेप की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो सभी बारह जो इसके किनारे दे रखे हैं उस पर कितनी टेप की आवश्यकता होगी। तो हम लिखेंगे सभी किनारों की माप, सभी किनारों की माप, माप कैसे, जैसे इसके किनारे एक, दो, ये वाली दो, तीन और चार, तो इसकी लंबाई कितनी होगी? चार। तो हम लिखेंगे चार इंटू लंबाई प्लस इसकी चौड़ाई कितनी होगी? एक ये रही, दूसरी ये रही, तीसरी चौड़ाई ये रही और चौथी चौड़ाई ये रही, तो चौड़ाई भी कितनी होगी? चार। प्लस इसकी ऊंचाई देखेंगे, एक ऊंचाई ये रही किनारे पे लगानी है, दूसरी ऊंचाई ये रही, तीसरी ऊंचाई ये रही और चौथी ऊंचाई ये रही। ठीक है, तो इसकी ऊंचाई भी कितनी होगी? चार। अच्छा, क्योंकि इसके जो किनारे हैं इनकी किनारों पर बात की तो सभी किनारे कितने हो गए? चार लंबाई है, चार चौड़ाई है, चार ही ऊंचाई है, तो सभी में चार कॉमन आ रहा है, तो क्या होगा? L plus B plus H.
अब क्या करेंगे, सभी का मान रखेंगे। चार लंबाई हमारे पास में कितनी दे रखी है, तीस, चौड़ाई हमारे पास में पच्चीस, प्लस ऊंचाई हमारे पास में दे रखी है पच्चीस, तो इनको जोड़ेंगे, पच्चीस और पच्चीस पचास, पचास और तीस अस्सी, तो चार तीन आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस सेमी। तो हम लिखेंगे अतः आवश्यक टेप की लंबाई बराबर तीन सौ बीस सेमी।